Hello and a very very good evening. मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ द बिगर पिक्चर पर। आज है एक बड़ा ही स्पेशल दिन क्योंकि आज हम करने वाले हैं जितने भी G20 की मीटिंग्स हैं जो आपके एग्जाम के लिए बेहद ज़रूरी है और डेफिनेटली क्वेश्चंस आएंगे यहाँ से। सो, आज जितनी भी मीटिंग्स हमारे यहाँ पर हुई हैं, आप सभी को पता है दिसंबर में हमारे देश को G20 की प्रेसिडेंसी मिली थी, अध्यक्षता मिली थी और उसके बाद काफ़ी सारी मीटिंग्स हुई हैं। सारी मीटिंग्स के बारे में जानेंगे, साथ ही साथ G20 के बारे में भी जानेंगे। मेरा नाम पिंकी है और मैं आपके Current Affairs की क्लासेस लेती हूँ। जल्दी से एक बारी सेशन को ज्वाइन कर लीजिए। अगर आप नए हैं, अगर आपने चैनल को अब तक नहीं सब्सक्राइब किया है, तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए। और adda247 का ऐप नहीं डाउनलोड किया है क्योंकि यहाँ से आपको फ्री क्विजेस और Current Affairs मटीरियल मिलता है, तो इसको भी जल्दी से कर लीजिए। Very very good evening Preeti, Bipasha, Anand, Aarti, Anisha, Ayush, Tarannum, Kumudini, a very very good evening. जल्दी से एक बारी अगर आपने अब तक सेशन को लाइक नहीं किया है और शेयर नहीं किया है तो ये दोनों काम भी कर दीजिए ताकि सारे स्टूडेंट्स को अपकमिंग जितने भी एग्जाम्स हैं, देखो अभी आसपास बहुत सारे एग्जाम्स आने वाले हैं, आरबीआई, आईआरडीआई, ईपीएफओ, है ना, सारे ही एग्जाम्स में G20 इंपॉर्टेंट है। या फिर इसके अलावा अगर मेरे दिमाग से अभी कोई एग्जाम स्किप हो रहा है उसके लिए भी देखो G20 तो एक नेशनल इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस का एक जो है इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंस हुई है, तो हर एक एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे कोई भी एग्जाम आप दुनिया में लिख, आई मीन टू से अपने देश में लिख रहे हैं, राइट। चलिए शुरू करते हैं अब बिना किसी देरी के। अगर आपके कोई भी डाउट्स हैं पहले ही बता देती हूँ, लास्ट में हम 10 मिनट का या जो भी आपके डाउट्स होंगे लास्ट में हम एक टॉक शो रखने वाले हैं जहां पर आपके सारे डाउट्स लिए जाएंगे। तो बीच में मैं नहीं चाहूंगी कि कोई भी हम जो है किसी भी इंटरैक्शन में फंसे। हम लास्ट में डेडिकेटेडली एक टाइम रखेंगे जहां पर हम सारी बातें और सारे डाउट्स क्लियर करेंगे। शुरू करें? हाँ जी, 25 को आए है, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं, आगे बढ़ते हैं। जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं G20 की ही। तो देखिए, कोई भी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन बनती है उसके पीछे का रीजन होता है क्राइसिस। कोई ना कोई क्राइसिस हुआ होगा तब जाके हमें जरूरत पड़ी एक ऐसी बॉडी बनाने की। आपको पता है वर्ल्ड बैंक इसलिए बनाया गया, आईएमएफ इसलिए बनाया गया क्योंकि वर्ल्ड वॉर जैसा क्राइसिस हुआ था। G20 की भी कहानी कुछ ऐसी सी है जहां पर जो है हमें एक क्राइसिस देखने को मिला, एशियन क्राइसिस हमें देखने को मिला, जिसके बाद G20 जैसी बॉडी की स्थापना करने की हमें जरूरत पड़ी। 1999 की मैं यहां पर बात कर रही हूं। ये एक इंटरनेशनल फोरम है जहां पर बहुत सारी कंट्रीज जो हैं वो आपस में मिल बैठकर जो है सारी बहुत सारे इकोनॉमिक और सोशल डिसीजंस लेती हैं।
It plays an important, so basically यहाँ पर गवर्नेंस हो गया, आपके इकोनॉमिक इश्यूज हो गए, ये सारी चीज़ें जो हैं यहाँ पर बैठ के डिसाइड करी जाती है। 1999 में ये बना था एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद, ठीक है। तो शुरू शुरू में क्या हुआ था, जब ये बना था तो यहाँ पर जो है फाइनेंस मिनिस्टर्स और सेंट्रल बैंक के गवर्नर्स, जैसे जो भी अलग-अलग देशों के अलग-अलग सेंट्रल बैंक होते हैं, हमारे यहाँ पर आरबीआई है, यूएस में फेडरल बैंक है, अलग-अलग गवर्नर्स होते हैं, सारे गवर्नर्स, फाइनेंस मिनिस्टर्स सब लोग जो है बैठते थे और इकोनॉमिक चीज़ों पर और अलग-अलग, अ, जो है सेक्टर्स पर डिसीजंस लेते थे, वार्तालाप करते थे, इकोनॉमिक, इकोनॉमिक और फाइनेंशियल इश्यूज मेजरली यहाँ पर केटर करे जाते हैं। अब G20 है यानी 20 ग्रुप, 20 लोगों का, 20 देशों का ग्रुप है। अक्सर यहाँ पर कंफ्यूजन हो जाता है। आई स्टिल रिमेंबर एक कैंडिडेट थी जो कि यूपीएससी, अ, उन, उन्होंने उनका प्रीलिम्स और मेंस क्लियर हो गया था, इंटरव्यू के लिए वो बैठी थी। वो इंटरव्यू में उनसे ये पूछा गया कि G20 में कितने मेंबर्स होते हैं, बड़ा आसान सा सवाल है। उन्होंने बोला अच्छा G20 है, नाम ही 20 है तो 20 मेंबर्स होंगे, but that was a wrong answer, गलत आंसर था वो। G20 में 19 कंट्रीज होती है, मतलब उन्होंने पूछा था कंट्रीज कितनी होती है, तो 19 कंट्रीज होती हैं और एक ऑर्गेनाइजेशन होता है, ठीक है, 19 कंट्रीज और एक यूरोपियन यूनियन, क्योंकि वो तो बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें अपने आप में बहुत सारी कंट्रीज आती हैं, ठीक है। सो ये आपको याद रखना है। कंट्रीज का नाम भी हम यहाँ पर जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। सबसे पहली बात, इंडिया इसका पार्ट है क्या? बिल्कुल पार्ट है, राइट। इंडिया, चाइना, यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया आप यहाँ पर देख सकते हैं, अलग-अलग countries, Brazil, Japan, Canada, Indonesia, Saudi Arabia, Argentina, US, UK, Germany, South Africa, Australia, Russia, Mexico, India, South Korea, Italy, France, Turkey और चाइना, ठीक है। ये एक इतना बड़ा ग्रुप है कि ये 65 ग्लोबल वर्ल्ड की पॉपुलेशन को फॉर्म करता है। ऑफ कोर्स इसमें इंडिया और चाइना है तो काफी ज्यादा पॉपुलेशन तो ये दोनों देश ही कवर कर लेते हैं। उसके बाद वर्ल्ड का ट्रेड 79% वर्ल्ड का ट्रेड है, 84% जो है वर्ल्ड की इकोनॉमी और कार्बन एमिशन भी काफी ज्यादा ये करता है, यानी 79 के आसपास, राइट। ओके, चलिए अब यहाँ पर आप सभी को पता है कि हमें जो है पहली दिसंबर से और 30 नवंबर तक ये अध्यक्षता मिली है। ये इंडिया के लिए कितनी इंपॉर्टेंट है ये तो हमें पता ही है। कहाँ कहाँ पर मीटिंग हुई है एग्जैक्टली आपसे मीटिंग के लिए पूछा जाएगा। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो आपके आने, आने वाले हैं वो मीटिंग्स में से आएँगे, ठीक है। सो इंडिया की जो स्ट्रैटेजी थी और इंडिया ने किस-किस चीज़ों पर काम करने की जो है इस बार सोचा था वो भी हम यहाँ पर डिटेल में पढ़ने वाले हैं। उससे पहले कुछ फैक्चुअल पॉइंट्स देख लेते हैं लोगो वगैरह के बारे में। G20 का जो लोगो है उसने जो इंस्पिरेशन ली है वो इंडिया के नेशनल फ्लैग से ही ली है, जहां पर सैफरन कलर को, व्हाइट कलर को, ग्रीन कलर को और ब्लू कलर को जो है चूज किया गया है और वहां पर उसके साथ साथ प्लैनेट अर्थ को भी यहाँ पर दर्शाया गया है लोटस के साथ और इंडिया के नेशनल फ्लावर के साथ। आप यहाँ पर भी देख सकते हैं अलग अलग कलर्स, इंडिया का ये मैप, ठीक है, और यहाँ पर देवनागरी में जो है भारत इस तरीके से लिखा गया है। तो आपको आपसे लोगों के बारे में कौन सी स्क्रिप्ट में लिखा गया है इसके बारे में भी क्वेश्चंस आज आ सकते हैं, पूछे जा सकते हैं, ठीक है। सो देवनागरी में ये लिखा गया है, ठीक है। अर्थ जो है ये जो बनाया गया है ये रिफ्लेक्ट करता है इंडिया का प्रो प्लैनेट अप्रोच। आगे पूरे सेशन में आप देखोगे कि यहाँ पर हम ग्रीन और ग्रीन ग्रोथ और क्लाइमेट के बारे में बहुत ज्यादा पढ़ेंगे, ठीक है। सो ये जो अर्थ हमने यहाँ पर लिया है इसका जो सिग्निफिकेंस है वो यही है कि इंडिया जो है एक pro planet, pro climate country है, यानी क्लाइमेट को जो हार्म नहीं करना चाहती या क्लाइमेट के अगेंस्ट स्टेप लेना चाहती है, इसीलिए हमने जो है इस तरीके से इस चीज को रिप्रेजेंट करा है, दर्शाया है, ठीक है। सो ये आप याद रखेंगे, राइट, ओके। अच्छा जी, और उसके साथ साथ असेंशियली और उसके साथ साथ यहाँ पर जो भी इंटरकनेक्टेडनेस है सारे प्लैनेट की वो भी हमने दिखाने की कोशिश करी है। इस साल का हमारा जो थीम है वो आप सभी को पता है, वासुदेव कुटुंबकम, यानी one earth one family one future, जो कि हमने कहाँ से लिया है, हमने महा उपनिषद से लिया है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपसे डायरेक्टली पूछा जाएगा कि G20 की इस बार भारत की की प्रायोरिटीज, यानी कौन-कौन से ऐसे मुद्दे हैं जो हमारे मेन मुद्दे रहे हैं। ध्यान से सुनिएगा, सबसे पहला है ग्रीन डेवलपमेंट, यानी हमें क्लाइमेट चेंज जो हो रहा है उसके अगेंस्ट बातचीत करनी है, कैसे हम फाइनेंशियली हेल्प कर सकते हैं, कैसे चीज़ों को जो है लाइफ जैसे इनिशिएटिव से, लाइफ आपको पता है ना, जहां पर हम छोटे-छोटे चीज़ों से कैसे क्लाइमेट चेंज को रोक सकते हैं, इन सारे मुद्दों पर बात करी गई है। उसके साथ accelerating progress on SDG, SDG sustainable development goals को कैसे हम और अच्छे से प्रोग्रेस दिला सकते हैं, ये दूसरी प्रायोरिटी रही है। प्रायोरिटी नंबर तीन, inclusive growth. Inclusive growth, growth यानी सारे सेक्टर्स की, सब लोगों की, वो जो एक नारा है ना, सबका साथ सबका विकास, वही होता है inclusive growth. Number four, technological transformation और डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर, यानी टेक्नोलॉजिकल ट्रांसफर, ठीक है, टेक्नोलॉजिकल ट्रांसफॉर्मेशन और डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर में आपके बहुत सारी चीजें आ जाती हैं, आपका इंटरनेट आ जाता है, यूपीआई है, है ना। तो डिजिटल जो भी चीजें हैं उनके इंफ्रास्ट्रक्चर को आप कैसे बेटर कर सकते हो, रिफॉर्मिंग मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशंस और women led development, very very important. ये छह ऐसे टॉपिक्स हैं जो आपके एग्जाम में डायरेक्टली पूछे जाएंगे। क्वेश्चन आएगा, मैं आपको क्वेश्चन देती हूँ, टेल और what which is not correct, इनमें से कौन सा गलत है इन इंडियाज G20 प्रियोरिटीज, और आपसे कोई भी ऑप्शन दे देगा, आपको गलत वाला छांटना होगा। दोबारा रिपीट करते हैं, ग्रीन डेवलपमेंट, मेरे पीछे पीछे रिपीट करिए, ग्रीन डेवलपमेंट, क्लाइमेट चेंज, ठीक है, पहला है हमारा। दूसरा है एसडीजी का प्रोग्रेस हमने कितना करा है। तीसरा है इंक्लूसिव ग्रोथ, सबका साथ सबका विकास। अगर आपको याद हो तो ये कुछ कुछ सिमिलैरिटी आपको बजट में भी दिखी होंगी, बजट में भी ग्रीन ग्रोथ की बात करी है, सेवन प्रियोरिटीज याद है आपको बजट की। बजट की तरह जो है यहाँ पर छह प्रियोरिटीज की हमने बात करी है। बजट में हमने सप्तऋषि की बात करी है, यहाँ पर इंक्लूसिव ग्रोथ, सबका साथ सबका विकास, हमने बजट में भी बात करा है, ठीक है। उसके बाद technological transformation, digital public transformation, ये भी, उसके बाद मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशन को जो है हमने वो करना है, और वुमेन लेड डेवलपमेंट छठा हमारा क्या है, टारगेट है यहाँ पर, ठीक है। तो ये छह के छह आपको याद रखने हैं। ये छह मैं दोबारा इसलिए रिपीट कर रहा हूं क्योंकि आगे की जितनी भी मीटिंग्स हुई हैं ये इन्हीं छह टारगेट्स, इन्हीं छह पिलर के अराउंड सारी मीटिंग्स हुई हैं, राइट। अब G20 काम कैसे करता है, देखिए G20 में दो मेजर ट्रैक्स होते हैं, दो पैरेलल ट्रैक्स हम इनको बोलते हैं, या फिर दो ग्रुप्स बोल लो आप, ट्रैक्स बोल लो, कुछ भी बोल लो। इस एक को हम फाइनेंस ट्रैक कहते हैं, यानी जितने भी फाइनेंस से रिलेटेड, इकोनॉमी से रिलेटेड डिसीजंस, फैसले लेने होते हैं वो फाइनेंस ट्रैक में लिए जाते हैं, ठीक है। और दूसरा है जी शेरपा, जहां पर जैसे ग्रीन ग्रोथ से रिलेटेड कोई डिसीजन हुआ, anti corruption activities, anti corruption को लेकर, करप्शन एक्टिविटीज को बंद करने को लेकर, बैन करने को लेकर, स्टेप्स उठाने को लेकर अगर कोई भी डिसीजंस लेने हुए तो वो सारे डिसीजंस जो हैं ये शेरपा ट्रैक जो है या फिर ग्रुप बोल लो आप, ठीक है, अपनी बेहतर अंडरस्टैंडिंग के लिए ये सब लेते हैं, ठीक है। तो ये दो मेजर जो है यहाँ पर ट्रैक्स हैं जो पूरा काम यहाँ पर करते हैं। आपने शेरपास के बारे में इस बार बहुत बार सुना भी होगा, ठीक है। अच्छा जी, उसके साथ साथ यहाँ पर कुछ एंगेजमेंट ग्रुप्स भी हैं जो कि G20 की मीटिंग्स को और G20 के काम को और ज्यादा हेल्प करते हैं, मदद करते हैं। क्या है, there are there are many engagement groups, जैसे सिविल सोसाइटीज जो अलग-अलग होते हैं, पार्लियामेंटेरियंस होते हैं, थिंक टैंक जैसे हमारा नीति आयोग एक थिंक टैंक है, है ना। तो ये सारे लोग भी मिलकर जो है G20 को और मदद करते हैं। बिजनेसेस अलग-अलग है, रिसर्चर्स, वुमेन, यूथ, लेबर, सब लोग जो है इन सबको हम स्टेक होल्डर्स भी बोलते हैं, राइट। एक किसी भी चीज से जितने भी लोग कनेक्टेड होते हैं उनको हम स्टेक होल्डर्स बोलते हैं। जैसे अभी इस G20 लेक्चर के स्टेक होल्डर्स कौन-कौन है, मैं हूं क्योंकि मैं आपको पढ़ा रही हूं, आप हैं क्योंकि आप पढ़ रहे हैं, ठीक है, और, अ, G20 अपने आप में है, ठीक है, क्योंकि हम G20 के बारे में बात कर रहे हैं, तो हम सब लोग जो है स्टेक होल्डर्स हैं। ये स्टेक होल्डर जो शब्द है ये आपका डिस्क्रिप्टिव में बहुत काम आता है। जब भी आप कंक्लूजन लिखते हो ना लास्ट में, जो सोल्यूशन या कंक्लूजन, तो उस कंक्लूजन में एक परमानेंट लाइन है, कोई भी क्वेश्चन हो सब में एक चीज आप लिख सकते हो कि जी सारे स्टेक होल्डर्स को साथ में मिलकर काम करना चाहिए। ये एक परमानेंट ऐसा कंक्लूजन है जो आप हर एक डिस्क्रिप्टिव में यूज कर सकते हो और ऐसे ही बहुत सारे परमानेंट कंक्लूजन्स और सोल्यूशंस होते हैं जो आप किसी भी डिस्क्रिप्टिव में यूज कर सकते हो, ठीक है। अलग-अलग के लिए आपको अलग-अलग आंसर्स रटने की जरूरत नहीं होती। नेक्स्ट, सेक्रेटेरिएट। अब G20 में एक बड़ी अल-, अलग सी बात है, अक्सर आपने सुना होगा हर एक ग्रुप का एक सेक्रेटेरिएट होता है एक जगह पर, ठीक है। इसका ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई सेक्रेटेरिएट नहीं है, कोई परमानेंट जगह पर चीजें नहीं है। यहां पर ट्रॉयका जो है वो एक, अ, अ, जो है यहां पर रोल प्ले करती है। ट्रॉयका क्या है? ट्रॉयका का मतलब है, ट्रॉयका का मतलब तीन, ठीक है, यानी तीन उन देशों की बात करी गई है जिनकी प्रेज-, जिनके पास G20 की प्रेसिडेंसी पहले थी, अब है और इनकमिंग ईयर में आने वाली है। समझ नहीं आया? ये देखिए। सो, हमसे पहले जो G20 की प्रेसिडेंसी थी वो किसके पास थी? इंडोनेशिया के पास। याद है ना आपको, दिसंबर में हमने इंडोनेशिया से लिया है ये प्रेसिडेंसी। 2030 में इंडिया के पास आई और अगले साल यानी 2024 में ये ब्राजील के पास जाएगी। तो ये तीन देशों को पहले से ही डिसाइड कर लिया जाता है और इन तीन देशों के समूह को ही हम ट्रॉयका बोलते हैं कि जी प्रेसिडेंसी किस किस के पास किस किस साल में जाने वाली है। यही जो है एक सेक्रेटेरिएट की तरह जो है रोल प्ले करता है, जो कि दूसरे बॉडीज में, दूसरे ऑर्गेनाइजेशंस में एक सेक्रेटेरिएट रोल प्ले करता है।